हलो गाइस अभी की सिचुएशन में हम सब कुछ ना कुछ हेल्दी प्रिफर कर रहे हैं तो उसी को देखते हुए आज मैं कुछ हेल्दी बनाऊंगी जो कि हमारी हेल्द के लिए काफी लाबधायक है मैं यहाँ औरेंज कैरेट्स का सूप बनाऊंगी आपको पता है औरेंज कैरेट्स में काफी मात्रा में बेटा कैरोटीन होता है मैं जिससे विटामि-A बनता है जो की हमारी आइस ठीक और स्किन के लिए काफी बैनिफिशल होता है। इसमें इस में क्षोल ऑफ फाइब वता है जो किम वेट लॉसमें हमारे लिए काफी ओपधायक होता है तो शुरू करते हैं बैनिफिशिल केरइट सूप बनाना तो सूप बनाने के लिए हमें कूकर लेंगे उसमें एक टी स्पून बटर एट परेंगे आप यहां ऑलिव उइल भी यूज कर सकते हैं अब उसमें हम चार लसन की कलिया डालेंगे और साथ ही एक इंच जिंजर यानि की अदरक डालेंगे उसके बाद हम इसमें एक तेज पत् अनियन डालेंगे उसे सौते करेंगे और हलका सा उसे पिंक होने देंगे देखिए अनियन अब पिंक हो चुके हैं तो अब हम उसमें एक मीडियम साइज का रफली चॉप टोमैटो एड करेंगे और साथ ही उसमें वन एड हाफ कप कैरेट एड करेंगे यहां आप रैड कैर भी यूज़ कर सकते हैं वो भी काफी हैल्दी होती है अब हम इसमें वन टी स्पून सॉल्ट अड़ करेंगे अब हम उसे अच्छे से मिक्स करेंगे और एक मिनट लिए उसे कुखोने देंगे एक मिनट हो चुका है तो अब हम इसमें टू कप्स वाटर एड़ करेंगे और उसे अच्छे से स्टर करेंगे और कुकर का ढखकन लगाकर मीडियम प्लेम पर चार विसल लेंगे वेजी अच्छे से कुक हो चुकी है तो अब हम एक स्ट्रेणर के हैब से पानी को स्ट्रेण कर लेंगे और इसे अच्छे से ठंडा होने देंगे अब ये अच्छे से ठंडा हो चुका है तो अब हम इसमें से बे लीफ निकाल लेंगे और इसको ब्लैंडर के अंदर डालकर ब्लैंड करेंगे सिनेमन स्टिक को भी हमें निकालना है और इसे अच्छे से ब्लैंड करेंगे अब इस blended mix को हम कड़ाई में डाल लेंगे flame को हमें low ही रखना है और इसके साथ ही हम पानी जो हमने strain किया था उसे भी इसमें एड़ कर देंगे अब इसे हम mix करते हुए अच्छे से चलाएंगे इसके बाद हम इसमें 1 4 टी स्पून ब्लैक पेपर पाउडर एड़ करेंगे यह अब जरूर एड़ करें क्योंकि ब्लैक पेपर एक एंटी ऑक्सिदेंट की तरह एक्ट करती है इसमें काफी सारे मेंडर्स और वाइटरमीन होते हैं जैसे की मैगनेशियम, कॉपर, विटामियन सी जो की हमारी हेल्थ के लिए काफी बैनेफिशन है अब हम इसमें 1 4 टी स्पून ब्लैक सॉल्ट एड़ करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे साथ ही इसमें हम 1 4 टी स्पून सॉल्ट एड़ करेंगे 1 टी स्पून मैंने पहले भी आड़ किया था इसलिए अब हम इसमें 1 4 टी स्पून ही आड़ करेंगे और इसे अच्छे से चलाएंगे और एक मिनट के लिए सिमर होने देंगे तो लीजिए हेल्दी कैरेट सूप रेड़ी है अगर आपको मेरी कैरेट सूप रेसे पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही नीचे दिये हुए बैल आइकन को प्रेस जरू करें जिससे आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिविक्शन मिलती ही रहे है थैंक यू